नमस्तु महराजी, महराजी आजकल कई लोग इना खाने की सामगरी आनलाइन मंगाते हैं, ताजा फूड मंगाते हैं, यहां तक तो ठीक है कि अगर आप कोई मंगा रहे हो वेसे तो जेन नियम के अनुसर गलत है, लेकिन इसमें कई बार हम हमारे परिवार की महिलाओं के बाजा और कैसे परिवार को इस बात के लिए समझाए जाए है, लेकि कुछ दिर पहले मैंने रतलाम में ही एक सवाल में कहा था कि आनलाइन काम हमें करना ही नहीं चाहिए, इसे बहुतों को रोजगार चिंता है, बरतमान में आनलाइन ट्रेडिंग इतनी मात्रा में बढ़ रही है, वो अनेक लोगों को विरोजगार करेगा और इसका पूरा बजार पर आधिपत कुछ कमपनियों का रह जाएगा, इसलिए काफी बिस्तार से मैंने चर्चा की, अभी शमय नहीं है कि इसना बिस्तार से करूं, आनलाइन पर तो हमें बिचार ही नहीं करना चाहिए, और जिन से हमारी निजिता खंडित होती हो, उन से हमें बहुत बचना चाहिए, आपने जिस तरह की बात की मुंबई में एक ऐसी घटना घटी, एक लड़की थी, जो नागदा समाज की लड़की थी, वो इसी ऑनलाइन के चकर में उसका नंबर एक से हुआ, और एक ऐसे वे होता, कम से कम, देल किलो सोना उसके घर से चला गया, तीस लाख रुपया भी उसके घर से चला गया, और लड़की को पूरी तरह बरबात कर चुका था, सेयोग अच्छा रहा कि हम लोगों का प्रवास उस समय उधरी था, समझाने के लड़की को समझ में आ गया, पूछा त एक बार नंबर उनके पास चला गया, कुछ मंगाने के चक्कर में, और उसके बार निरंतर बातचीत होने के साथ-साथ, वो लड़की पूरी तरह सा भटक चुकी थी, तो कही तरह की ऐसी गंभीर परिस्थितिया निर्मित हो रही है, हमें किसी से अपनी सुबधा की दिश् आक्रिस्थि किया है, इस पर बहुत गंभीरता से बिचारना चाहिए, और हमें, मैं तो ऑनलाइन के बिचार में कहा था, कोई चीज हमें थोड़ी महंगी भी बिले, पर उससे कई लोगों का पेट भरता है, तो हमें चाहिए कि हम उसे बजार से जाकर के ले, ताकि लोगों का घर भरे, घर पड़े, यह हमारी कोशिश होनी चाहिए, केवल हम अपने लिए ना सोचे, और उके लिए भी सोचे.